जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, तुलसी हम सभी के लिए अनजान नहीं है। तुलसी हमारे घर में रहती हैं, हम उनकी पूजा करते हैं, प्रातःकाल जल अर्पण करते हैं और शाम के समय दीपदान करते हैं। तुलसी का प्रभाव इतना अधिक है कि तुलसी की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि की वृद्धि होती है, घर में धन धान्य की वृद्धि होती है। भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा स्वतः ही उस घर पर बनी रहती है जिस घर में तुलसी रहती है और तुलसी की पूजा की जाती है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे कुछ ऐसे विशेष उपायों के बारे में बात करने वाली हूँ जो अगर हम करते हैं तो हमारे जीवन में सदा धन का आगमन बना रहेगा, समृद्धि बनी रहेगी, घर में सुख और वैभव बना रहेगा, व्यापार में वृद्धि होगी, नौकरी में वृद्धि होगी, मन चाहे वर की प्राप्ति होती है इस उपाय को करने से। और अगर किसी भी तरह से नकारात्मक ऊर्जा हमारे घर में है वो दूर होती है, मन में किसी तरह के नकारात्मक विचार हमारे आते हैं वो दूर होते हैं, परिवार से कलह क्लेश दूर होता है। और अगर हमारी संतान किसी तरह से बहुत जिद्दी हो गई है या पढ़ाई में उसका मन नहीं लगता है, पढ़ने में मन तो लगता है, कई बार बच्चे बहुत समय तक पढ़ते हैं लेकिन वो चीज़ें याद नहीं कर पाते हैं, मेमोरी पावर कम हो जाती है, तो आज के जो उपाय हैं बहुत ही चमत्कारी, बहुत अचूक और बहुत सरल उपाय हैं। इन्हें करने से सभी प्रकार की जो हमारी बाधाएं हैं जीवन की वो दूर हो जाती हैं। दोस्तों, ये जो उपाय हैं धर्म ग्रंथों में बताए गए हैं। तुलसी के ऐसे अनेकों उपाय हमारे धर्म ग्रंथों में बताए गए हैं जिन्हें करने से जीवन की बाधाएं दूर होती हैं और सुख सौभाग्य की वृद्धि होती है। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा काम की वीडियो है क्योंकि इस उपाय को करने से हमारे जीवन में समृद्धि आती है, सुख शांति और वैभव का वास होता है। तो आज की वीडियो आपको पूरी देखनी चाहिए और ये उपाय आपको अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, तुलसी हम सबके घरों में होती है और तुलसी का प्रभाव भी हम सभी जानते हैं। तो किसी भी तरह से इन उपायों को अगर हम करते हैं तो हमें लाभ अवश्य प्राप्त होता है। बस हमें ज़रूरत है कि हम पूर्ण विश्वास से इस उपाय को करें, श्रद्धा भाव से करें, तो ये उपाय हमारे लिए चमत्कारी रूप से काम करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पहले उपाय के बारे में। क्या करना चाहिए अगर हमारा व्यापार जो है किसी तरह से चल नहीं रहा है, उन्नति नहीं हो रही है व्यापार में, काम नहीं चल रहा है, पैसों में कमी आ रही है, धन का अभाव होता जा रहा है घर में, तो ऐसे में आप किसी भी गुरुवार के दिन जो तुलसी के नीचे घास उग जाती है, दोस्तों तुलसी के नीचे जो घास उग जाती है उसका प्रभाव भी बहुत अधिक होता है। अगर हम उसे अपने धन रखने के स्थान पर रखते हैं, जहाँ पर हम अपना पैसा रखते हैं वहाँ पर उस घास को उखाड़ लें किसी अच्छे दिन को, जैसे कि गुरुवार के दिन हम उस घास को उखाड़ते हैं और अच्छे से उखाड़ें कि वो बीच से टूटे नहीं, बहुत आराम से उस पौधे को निकाल के और आप एक पीले कपड़े में लपेट कर जहाँ पर आप धन रखते हैं वहाँ रखें, या फिर जहाँ पर आप व्यापार का स्थल है आपका वहाँ पर गल्ले में रख दें, और जहाँ आप जो पैसे वगैरह रखते हैं उस जगह पर रख दें, तो बहुत ही शीघ्र आपका व्यापार चलने लगेगा। आपको ध्यान ये रखना है कि जहाँ पर भी आप वो पौधा रख रहे हैं पीले कपड़े में बांधकर, वो जगह साफ सुथरी होनी चाहिए, हर किसी का हाथ वहाँ पर नहीं लगना चाहिए। तो आप किसी सेफ जगह पर उसे अपने व्यापार के स्थल पर रखें। इससे आपके घर में धन का आगमन होगा, व्यापार में वृद्धि होगी। ये उपाय आप किसी भी गुरुवार के दिन कर सकते हैं, लेकिन अगर आप शुक्ल पक्ष के गुरुवार के दिन करें तो ये बहुत ही शीघ्र आपको चमत्कारी रूप से काम करेगा। आप अपने घर में भी धन रखने के स्थान पर इस घास को पीले कपड़े में लपेट कर रख सकते हैं। बहुत ही शीघ्र आपको इसका फल दिखेगा, बहुत ही बरकत आती है, सुख समृद्धि आती है इस उपाय को करने से। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में हमेशा पैसा रहे, हमेशा आपकी जेब भरी रहे, धन का आगमन सदा आपके घर में भरा बना रहे, तो इसके लिए आपको चाहिए कि आप एक तुलसी का पत्ता हमेशा अपनी जेब में या अपने पर्स में रखें। जब भी वो पत्ता सूख जाता है उसे बदलकर आप नया हरा पत्ता रख लें, और इस तरह से अगर आप करते हैं तो आपका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहेगा। जहाँ पर भी आप धन रखते हैं या फिर जो आप ऑफिस का जो आपका रजिस्टर है, आप जो व्यापार करते हैं उस ऑफिस का जो रजिस्टर होता है जिसमें आप बही खाता लिखते हैं, जिसमें उसमें अगर आप हमेशा एक तुलसी का पत्ता रखते हैं तो इससे आपके घर में धन का आगमन रहेगा, व्यापार में वृद्धि होगी, क्योंकि तुलसी का पत्ता पैसे को आकर्षित करता है, धन को आकर्षित करता है। तुलसी के पत्ते में कुबेर का वास होता है। तुलसी की, तुलसी के पौधे की पूजा से हमें माँ लक्ष्मी की पूजा के फल की प्राप्ति होती है, माँ लक्ष्मी की कृपा हम पर बनती है। तो जब हम तुलसी का पत्ता अपने धन रखने के स्थान पर रखते हैं तो धन में वृद्धि होती है। दोस्तों, ये उपाय पूर्ण श्रद्धा भाव से करने वाले उपाय हैं। अगर आप पूरे श्रद्धा भाव से उपाय करते हैं, कोई सा भी एक उपाय आप कर लें, आपको लाभ अवश्य होगा। दोस्तों, घर के दोनों तरफ अगर हम तुलसी का गमला लगाते हैं, दर, मुख्य दरवाजा जो है आपका मेन गेट के दोनों तरफ अगर हम तुलसी का गमला लगाते हैं तो इससे हमारे घर में कभी भी पैसों की तंगी नहीं आएगी। ध्यान रखना है उस पौधे को जैसे सूख जाता है तो आप दूसरा पौधा लाकर लगा दें। सूखा हुआ पौधा कभी भी नहीं रखना चाहिए घर में। सिर्फ तुलसी ही नहीं, कोई भी पौधा अगर आपके घर में सूख गया है गमले में, उसे हटाकर नया पौधा लगा दें। कभी भी सूखे हुए पेड़ पौधे, फूल पत्ते अपने घर में नहीं रखने चाहिए, इससे नकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है। इसलिए आपको ध्यान रखना है उन दोनों पौधों का। और दो पौधे आपके घर, घर के मेन गेट के पास हमेशा लगे रहने चाहिए तुलसी के। इससे आपके घर में कभी भी पैसों का अभाव नहीं होगा।
कारण क्या है कि जब दरवाजे के दोनों तरफ तुलसी रहेंगी तो आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा नहीं आएगी, हमेशा घर में सकारात्मक ऊर्जा रहेगी, जिसकी वजह से आपके घर में धन का आगमन सदा बना रहेगा। किसी भी तरह का आपके घर में कलह क्लेश नहीं होगा और व्यर्थ का खर्च नहीं होगा। तो धन में वृद्धि होनी निश्चित हो जाती है इस उपाय को करने से। दोस्तों, अगर आपकी कन्या के विवाह में देरी हो रही है या किसी भी कन्या के विवाह में देरी हो रही है, मनचाहा वर अगर प्राप्त करना चाहते हैं आप, तो प्रतिदिन तुलसी की पूजा करें। तुलसी के पौधे को जल अर्पित करें प्रातःकाल, शाम को दीप दान करें और ग्यारह परिक्रमा अगर कन्या रोज करती है तुलसी की, अपनी मनोकामना को तुलसी को कहते हुए मन में, और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करते हुए अगर ग्यारह परिक्रमा प्रतिदिन जो भी कन्या मनचाहा वर चाहती है वो करे, तो शीघ्र ही उसको मन चाहे वर की प्राप्ति होती है और योग्य वर की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आप अगर अपने बच्चे की जिद से परेशान हैं, आपका बच्चा अगर पढ़ाई में कमजोर होता जा रहा है, पढ़ाई में उसका मन नहीं लग रहा है, ऐसी अवस्था में चाहिए कि आप अपने बच्चे को Tulsi Puja के लिए प्रेरित करें। प्रतिदिन उससे बोलें कि प्रातःकाल तुलसी में जल अर्पित करें और तीन पत्ते तुलसी के आप प्रतिदिन उस बच्चे को निगलने के लिए दें। तुलसी कभी भी चबाकर नहीं खानी चाहिए। तुलसी के पत्ते को अगर हम चबाकर खाते हैं तो इससे दांत खराब हो जाते हैं। तो तुलसी का पत्ता जो है वो निगल जाए वो बच्चा, या किसी भी तरह से आप उसे खिला दें तो इससे पढ़ाई में उसका मन लगेगा। जो जिद बढ़ती जा रही है बच्चे की वो जिद कम होगी, बच्चा जो स्वभाव से जिद्दी बनता जा रहा है वो ठीक हो जाएगा, बुद्धि उसकी कुशाग्र होगी, मन उसका पढ़ाई में लगेगा। निश्चित रूप से ये उपाय बहुत ही कारगर उपाय है। एक और उपाय मैं आपको बताना चाहती हूँ और ये उपाय हम सबको ज़रूर करना चाहिए। जब हम अपने घर में खाना बनाते हैं, मतलब जो रोटी बनाते हैं, उसमें अगर हम तुलसी का पत्ता मिला दें तो बहुत ही प्रभाव उन रोटियों का बन जाता है। हमारे घर में अगर किसी तरह से भी आपस में परिवार के सदस्यों में सामंजस्य नहीं है, घर में कलह क्लेश रहता है, धन का अभाव रहता है, सुख समृद्धि चाहते हैं अगर आप, तो इस उपाय को जरूर करें। करना क्या है दोस्तों, तुलसी का जो पत्ता होता है, ग्यारह पत्ते आप तुलसी के लें, साफ पानी से उसे धोकर और जिस बर्तन में आपने आटा रखा है, जिस कनस्तर में आप आटा रखते हैं, जो उस, उस आटे में इस पत्ते को तोड़ तोड़ कर डाल दें। उसके बाद आप प्रतिदिन उस आटे में से प्रयोग करें अपने घर में रोटी बनाने के लिए। और जब भी इस रोटी को आपके घर में कोई भी व्यक्ति खाएगा, कोई बाहरी व्यक्ति भी अगर आके खाता है इस रोटी को, तो उसकी भी बुद्धि में परिवर्तन होगा।
अगर परिवार के लोगों को इस तरह से प्रतिदिन तुलसी के इस तरह से प्रयोग करके हम रोटी को दें तो घर में सुख समृद्धि का आगमन होता है और आपस में परिवार के सभी सदस्यों में प्रेम की भावना बढ़ती है। घर से कलह क्लेश खत्म हो जाता है, विचार जो है वो सकारात्मक होने लग जाते हैं, मन से नकारात्मक विचार दूर होने लग जाते हैं। इस तरह से इस उपाय को करने से घर में सुख समृद्धि, प्रेम भाव का सदा सामंजस्य बना रहता है। दोस्तों, अगर आप आटा पिसवा कर खाते हैं चक्की से, तब तो ग्यारह पत्ते तुलसी के आप उस गेहूं में डालकर ही पिसवा लें और थोड़ा सा चना भी डाल दें उसके अंदर, और इस तरह से अगर आप पिसवाते हैं और इस आटे को आप खाते हैं, इसका प्रभाव बहुत अधिक होता है। लेकिन अगर आप बाहर से आटा पैकेट में लेकर आते हैं तो आप ग्यारह पत्ते उस पैकेट के आटे में डाल दें और इस तरह से अगर आप प्रतिदिन इस आटे का प्रयोग करते हैं, निश्चित ही आपके घर में चमत्कारिक रूप से बदलाव आएगा, घर की परिस्थितियों में बदलाव आएगा, विचारों में बदलाव आते हैं तो हमारे घर में धन का आगमन स्वतः ही हो जाता है, माँ लक्ष्मी की कृपा स्वतः ही हो जाती है। तो इस उपाय को आप जरूर करें। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज के ये जितने भी उपाय मैंने बताए हैं आपको ज़रूर अच्छे लगेंगे और आप इसे अगर करते हैं आपको फ़ायदा अवश्य होगा। विश्वास रखकर करें और श्रद्धा से करें इन उपायों को। माँ तुलसी के उपाय हैं तो बिल्कुल भी ये व्यर्थ नहीं जाएंगे, ज़रूर आपको इनसे फ़ायदा होगा और बहुत ही शीघ्र इनसे आपको लाभ की प्राप्ति होगी। वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें और बेल बटन को प्रेस कर लें। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।